यह जो वास्तों में अमारे आंस्वाधिन्ता की जो प्रेढ़ना थी वो स्वत्रही थी स्वधर्म, स्वधेशी और स्वराज उस कालखंड में बासुदे बलवन फड़के या उनसे प्रेड़ना प्राप्त करके उस कालखंड में महराष्टर में जो सारा करांती कारी अंदोलन प्रारंब हुआ पंजाब में सद्गुरु राम सिंग कुका उनसे प्रेड़ना प्राप्त करके स्वाधिंता का संगर्ष प्रारंब हुआ वो स्वामी द्यानन सरस्वती जी से प्रेड़ना प्राप्त करके आरे समाज और उसके द्वारा एक बहुत बड़ा स्वादिंता के संगर्ष की जिसकी बड़ी भूमिका योगदान रहा वो रामकिष्ण परमंस स्वावी रामकिष्ण परमंस से प्रेड़ना प्राप्त करके स्वामी वेकानंद भगनी निवेदिता और उसके बाद और उसी कालखंड के अंदर बंगाल में राज नेरेंड बसुद जिन्होंने हिंदू मेलों से प्रारंब किया और धीरे धीरे करके सतीश चंदर मुखर जी, राधा कुमन मुखर जी, मारिशी अर्विंद और उन सब से प्रेजना प्राप्त करके वो जो कालखंड था, वो संगर्श का एक हिस्सा था उस सारे स्वाधिन्ता के कालखंड में संगर्श में हम अपने गुरकुल स्थापित कर रहे थे हम भारतिय शिक्षा संस्थाइं स्थापित कर रहे थे अपनी मातरबाशा में शिक्षा की बात कर रहे थे उस कालखंड में अपनी रूडी कुरीतियों को दूर करने का हम प्रया लेकिन 1911 तक आते आते वो जो अंग्रेजी शिक्षा विवस्ता में से पढ़कर निकले वे लोग जैसे जैसे करके सामाजिक, शैक्षिक, मीडिया, समाज की सब संस्तों में प्रभावी होते चले गए देखते देखते अपना ये संगर्ष सो त्रेई से बदल कर केवल सुराज तक सीमित हो गया वो जिस काल खंड के अंदर जगदीश चंद्र बसू ये कह रहे थे कि मेरी ये सारी आए इसके दो हिस्से कर लो एक हिस्सा भारतिये भाषों में विज्ञान की शिक्षा और दूसरा हिस्सा भारत में मोली कनुसंधा उनको जर्मनी की प्रियोक्षालों से निमंतरन मिल रहा था उन्होंने कहा कि सीमी संसादनों से मैं कलकत्ता में प्रियोक्षाला बनाऊंगा विदेश के लोग पढ़ने के लिए मेरे पास आएंगे ये हमारे स्वाधिन्ता अंदोलन की प्राकाष्ठा थी उसका लखंड के अंदर वो बंगिय विद्या ज्यान परशद के अध्यक्ष होते वे सत्यन बहुत बार बार वाशन दे रहे थे वो फ्रेंच जानते थे, जर्मन जानते थे, इंग्लिश जानते थे, बंगला जानते थे, हिंदी जानते थे, दुनिया के हर शोध पत्र का वो बंगला में हिंदी में अनुबात कर रहे थे विज्यानिक बिना सपने देखे नहीं बनता सपने मातर भाषा में आते हैं कभी विदेशी भाषा में नहीं आते हैं विज्यान का मोलिक नसंदार ये कभी विदेशी भाषा में हो गा ही नहीं वो मात्रबाशा में होने वाला है ये हमारे स्वाधिन्ता के अंदोलन की प्रेड़ना थी उस समय बड़े बड़े लोग अंग्रेजी शिक्षा संसानों से और निकल कर राष्ट्री विद्यालों में प्रवेश ले रहे थे वो हमारे अंदोलन की एक प्रकाष्ठा थी वो स्वत्रई की प्रेड़ना से चलने वाला स्वाधिन्ता अंदोलन 1947 तक आकर जैसे तैसे आजा दी और जो 1905 में बंगाल के विभाजन को स्विकार निकर रहा था उसने 1947 में देश के विभाजन को स्विकार कर लिया यह हमारे स्वाधिन्ता के संगर्शे का एक दूसरा हिस्सा भी है यह जो स्वाधिन्ता के आंदोलन की जो वास्तित प्रेड़ना थी वो जो स्वा था वो स्वा क्या था वो किवाल स्वराज नहीं था वो किवाल इंडिपेंडन्स नहीं थी वो जैसे तैसे करके अपने लोगों का शासन नहीं था उसकी प्रेड़ना के अंदर इस देश की हजारो हजारो वर्षों की जो संस्कृति है उस संस्कृति के वैशिष्टे के साथ दुनिया की यूगा नुकूल प्रश्णों का उत्तर देते वे भारत को विश्व में एक भारत की जो भूमिका है उस भूमिका के लिए त्यार करना था जिसको बार-बार मारशी अर्विंदी ने कहा Spiritualism is the only politics मेरे लिए और राजनीती कुछ नहीं है भारत महान होगा यानि भारत की सोतंतरता का मतलब क्या है भारत महान होगा यानि दुनिया के अंदर भारत हिंदुत्यों के अपनी विशेष्टा को लेकर सारी दुनिया के अंदर प्रचार प्रसार करेगा यह हमारी प्रेड़ना थी उसका लखंड़ के अंदर स्वामी जयानंद सरसोदी कह रहे है थे वेदों की पुनर प्रतिष्ठा उसके आधार के ओपर जीवन की रचना यह जो अपने समाज जीवन के स्वाधीनता के आंदोलन की जो वास्त्विक प्रेड़ना थी उस प्रेड़ना को समझने की आउशकता है